बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Transistor के डिफरेंट करंट्स के बारे में, जिसमें अगर emitter टर्मिनल्स है तो जो emitter पे करंट होगा उसको हमने आई का नेम दे दिया है, base वाले को आई बी एंड collector वाले को आई सी। सो कन्वेंशनल करंट के अकॉर्डिंगली जो हम रूल्स अप्लाई करेंगे, NPN transistor या PNP के जो हमने टर्मिनल्स को हमने आइडेंटिफाई किया उस पर हम I E is equal to I C plus I B. अगर आपका NPN transistor है तो ऑल करंट्स वो इनवर्ड्स होंगे, और अगर आप, आपका PNP है तो करंट की डायरेक्शन आपकी आउटवर्ड होगी, जो कि आपके इस डायग्राम में ये नज़र भी आ रही है। सो बीटा क्या चीज़ है? बीटा आपका कॉमन emitter के केस में करंट गेन है, जो कि हमें ये बताता है कि it is a ratio of collector current to the base current. इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं बीटा डीसी से। सो ये क्या है, आपकी collector करंट और base करंट की रेशो है, आई सी ओवर आई बी। और अल्फ़ा जो है वो आपका आई सी ओवर आई ई की रेशो है। BJT के वर्किंग के जो थ्री मेन रीजन्स हैं जिसमें ऑपरेट करता है Bipolar Junction Transistor के जिन रीजन में ये ऑपरेट करता है वो कौन कौन से है। फर्स्ट वन आपका एक्टिव रीजन है, सेकंड वन आपका सैचुरेशन रीजन है और थर्ड वन आपका कट ऑफ रीजन है। एक्टिव रीजन, एक्टिव मीन्स कि जिसमें आपका Transistor एक्टिवली ऑपरेट करेगा। सो इस एक्टिव रीजन में हम Transistor को एज ए एम्पलीफायर यूज़ करते हैं और इस केस में आपका I C is equal to beta I B, यानी बीटा से आपने आई सी की वैल्यू फाइंड कर ली है। और सेकंड वन जो आपका सैचुरेशन का केस है उसमें हम uh, ये चीज़ कहते हैं कि Transistor आपका फुली ऑन होगा, लाइक ये ऑपरेट करेगा एज ए स्विच। सो इस केस में जो आपका collector करंट है वही आपका सैचुरेटेड करंट होगा। और कट ऑफ में केस में यानी कि Transistor आपका ऑफ स्टेट में है तो उस केस में आपका collector करंट ज़ीरो होगा। ये Transistor की जो मोस्ट कॉमन एप्लीकेशन जिसमें आप एज ए स्विच यूज़ करते हैं उसमें चीज़ बता रहा है कि आप Transistor को जब एक्टिव रीजन में यूज़ करेंगे तो ये एज ए आपका एम्पलीफायर ऑपरेट करेगा, सैचुरेटेड रीजन में आपका ये एज ए ऑन स्विच होगा और कट ऑफ रीजन में आपका एज ए ऑफ स्विच होगा। सो, ये कॉमन emitter की कॉन्फ़िगरेशन है जिसमें आपने इसको बाइसिंग दी हुई है और यहाँ पर इसके region one by one discuss किए गए हैं कि अगर आपका फर्स्ट रीजन में यानी कट ऑफ में है तो then उस केस में आपका Transistor जो है इनएक्टिव है। इनएक्टिव में आपका base करंट नहीं है, तो डेफिनेटली जब base करंट नहीं है तो I C is equal to beta time I B, तो बीटा से जब आई बी मल्टीप्लाई होगा तो आपका आई सी भी ज़ीरो हो जाएगा। सो base emitter junction की जो वोल्टेज है, जो पॉइंट सेवन वोल्ट हैं आपने Transistor को ऑन करने के लिए फॉरवर्ड बाइस करने के लिए चाहिए, वो भी आपके ज़ीरो हो जाएंगे। सो इस केस में आपका जो Transistor है वो कट ऑफ स्टेट में होगा, यानी ये स्विच आपका ऑफ स्टेट में है। ये आपका ऑटोमेटेड स्विच है जिसको आप इस तरह वोल्टेज के चेंजिंग से आप उसको कंट्रोल कर रहे हैं। सो कट ऑफ में जो Transistor है एज ए ओपन सर्किट आपका स्विच ऑपरेट करता है।
यानी कि आपने emitter और collector के बीच में जब आप वोल्टेज लेंगे तो आपको वहाँ पर वोल्टेज नहीं मिलेंगे, एज ए ओपन सर्किट ये बिहेव करेगा। कट ऑफ के केस में आपका जो कंडीशन है उसमें आपका बेस करंट नहीं होता और collector currents आपका बहुत कम होता है, जो कि आपका माइनॉरिटी चार्ज कैरी की वजह से होता है। सो प्रैक्टिकली हम ये एज्यूम करते हैं कि आपका कोई करंट फ्लो ही नहीं करा। जो collector टर्मिनल्स यहाँ पर हमने आर सी लगाया यानी collector रेजिस्टेंस या लोड रेजिस्टेंस लगा लें तो यहाँ पर आपका ना होने के बराबर करंट फ्लो कर रहा है। सो इन टर्मिनल्स के इन बिटवीन क्योंकि आपका ये ओपन स्विच है तो वी सी ई, आपकी वी सी ई वही वोल्टेज हैं जो आपके सप्लाई वोल्टेज हैं। ये आप इसको by using Kirchhoff voltage law से भी प्रूव कर सकते हैं, ये डेरिवेट कर सकते हैं। सो कट ऑफ के केस में आपका base emitter junction और बेस collector जंक्शन आपके आ, दोनों फॉरवर्ड बाइस नहीं होंगे, और बट जो आपका base emitter junction और बेस collector जंक्शन वो आपके रिवर्स बाइस होंगे कट ऑफ की कंडीशन में। सैचुरेशन में क्या होगा? सैचुरेशन वाली आपकी कंडीशन में आपके दोनों रीजन जो है सैचुरेशन मोड में होंगे। उस केस में क्या होगा कि आपके collector to emitter voltage आप जो अप्लाई करेंगे वो ज़ीरो से पॉइंट टू वोल्ट्स के इन बिटवीन होंगे, और आप एज्यूम यही करेंगे कि वो जो वोल्टेज है आपके वो सैचुरेटेड वोल्टेज हैं। सैचुरेशन मीन्स आपके एक्सट्रीम पॉइंट हैं। सो इस केस में आपका बेस करंट है वो आपका ज़ीरो नहीं होगा, ज़ीरो से ज़्यादा होगा। सो जब बेस करंट आपका फ्लो करेगा तो उसकी वजह से आपका collector करंट भी फ्लो करेगा, और जो आपके base emitter voltage हैं आप उसको फॉरवर्ड बाइस कर देंगे जो पॉइंट सेवन वोल्ट हैं फॉरवर्ड बाइसिंग के लिए। सो इसकी वजह से आपका जो बेस करंट है वो जब इंक्रीज़ करेगा, किस केस में, जब आपका base emitter junction forward bias होगा। सो आ, उसके बाद आ, आपका collector करंट फ्लो करेगा, तो जैसे जैसे आपका बेस करंट इंक्रीज होता जाएगा, I C is equal to beta time I B, so आपका collector करंट भी इंक्रीज करेगा, और then आपका जो Transistor है वो as a short circuit operate करेगा सैचुरेशन मोड पे, जो कि हम वोल्टेज collector और emitter टर्मिनल्स के इन बिटवीन में लेंगे। सो, आप यहाँ पर किरचॉफ लॉ से अप्लाई करके V C C is equal to I C R C plus V C E. So अगर आपने वी सी ई फाइंड करने हैं तो टोटल वोल्टेज में से ये वाले वोल्टेज निकाल दें तो आपके इन दो पॉइंट्स के बीच में बिटवीन वोल्टेज फाइंड आउट हो जाएंगे। सो सैचुरेशन मोड में आपका जो collector करंट है वो आपका मैक्सिमम होता है, और जिसको हम कहते हैं कि ये वो करंट है जो आपका आई सी आर सी के थ्रू फ्लो कर रहे हैं। नेक्स्ट वन, आपने सैचुरेशन में जो बता दिया, अगर आपने collector करंट फाइंड करना है तो बीटा टाइम आई बी से फाइंड कर सकते हैं। बीटा आपके Transistor की डाटा शीट से आपको प्रोवाइड हो सकता है। uh, ये एक्टिव रीजन जो कि मोस्ट कॉमनली यूज़ आप Transistor को जब एक्टिव रीजन में यूज़ करते हैं तो उस केस में आप BJT को फॉरवर्ड एक्टिव रीजन में, मींस कि आप emitter base junction को फॉरवर्ड बाइस करते हैं और collector base junction को रिवर्स बाइस करते हैं। सो इस रीजन में Transistor आपका लीनियर एम्पलीफायर के तौर पर काम करता है। सो इसमें आपकी जो वोल्टेज ऑपरेटिंग वोल्टेज है collector to emitter वो आपकी वीसीसी और पॉइंट टू के इन बिटवीन होते हैं। बेस करंट आपका इसमें होता है, ज़ीरो नहीं होता, collector करंट भी फ्लो करता है और बेस emitter जंक्शन आपका फॉरवर्ड बाइस। अब फॉरवर्ड बाइस केस में आप पॉइंट सेवन वोल्ट अप्लाई करते हैं। ये आपकी BJT की करेक्टरिस्टिक कर्व है कि जब आप इसको यूज़ करते हैं डिफरेंट जो करंट्स की वैल्यू पे लेके इसको एज ए एक्टिव रीजन में अब आपने जब इसको ऑपरेट करना है तो ये collector कर्व है कि जिस केस में आप स्टार्टअप में देखें कुछ आपका करंट मैक्सिमम फ्लो कर रहा है पॉइंट सेवन वोल्ट के बाद ये स्टेबल हो जाएगा और then आपका सैचुरेशन मोड में चला जाएगा। ये कर्व आपकी यही बता रही है कि आपका जो बेस करंट है फर्स्ट आपका सैचुरेशन रीजन है, सैचुरेशन सैचुरेशन के बाद आपका ये इन बिटवीन आपका एक्टिव रीजन है और एक्टिव रीजन के बाद आपका ये वाला कट ऑफ रीजन है। तो ये आपकी डायोड की करेक्टरिस्टिक कर्व है जिस पे आपको तीनों रीजन आइडेंटिफाई किए गए हैं कि सैचुरेशन रीजन कौन सा है, एक्टिव रीजन कौन सा है और आपका कट ऑफ रीजन कौन सा है। सो, क्योंकि हमने Transistor को एज ए एक्टिव रीजन में यूज़ करना है तो उसके लिए हमने emitter वोल्टेजेस जो हमने सेट कर लिए, हमने क्योंकि इसको एज ए एम्पलीफायर यूज़ करना है तो Amplification की आ, जो मेन चीज़ है वो ये है कि बेस करंट में आप थोड़ी सी वेरिएशन करेंगे उसके अकॉर्डिंगली बीटा टाइम्स आपके collector पे वेरिएशन आएगी जो कि I C is equal to beta time I B है। ये डिफरेंट वैल्यूज़ अगर आप बेस की करंट की वैल्यू चेंज करते हैं तो then आप देखते हैं कि उसके अकॉर्डिंगली आपके collector की वैल्यू चेंज हो रही है अगर आपने वी सी को वेरी किया है या इसको स्टेबल किया है। सो, एक पैरामीटर को आप स्टेबल रखते हैं और दूसरे पैरामीटर को चेंज करके आप इस तरह डिफरेंट वैल्यूज़ लेके ग्राफ को प्लॉट कर सकते हैं। Uh, उसके बाद ये एक एग्जांपल दी है कि अगर आपका बीटा डीसी कितना होगा, डिफरेंट आईसी की वैल्यू दी हुई है, आईबी की वैल्यू दी है, किसी पॉइंट पे अगर आपको कहा जाए तो आप IC is equal to beta time IB निकाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके थर्टी माइक्रो एम्पेयर पे आपसे पूछा गया है कि आपके बीटा की वैल्यू क्या होगी तो थर्टी माइक्रो एम्पेयर पे आप collector currents round about five milli ampere है, तो I C is equal to beta is equal to I C और आई बी से आप Transistor का गेन फाइंड आउट कर सकते हैं। और डीसी लोड लाइन क्या चीज़ है कि आपका जो Transistor है इस लाइन पे ऑपरेट करता है, इन दो कट ऑफ और सैचुरेशन रीजन के इन बिटवीन आपका Transistor ऑपरेट करेगा। इस सम ग्राफ को या इस लाइन को हम डीसी लोड लाइन कहते हैं। इसके मिड में अगर आपका पॉइंट आता है तो it's mean कि आपका Transistor मोर एफिशिएंट है और आप उसकी एफिशिएंसी मैक्सिमम है। तो डीसी लोड लाइन आप ये समझ लें कि कट ऑफ और सैचुरेशन के इन बिटवीन आपको ऑपरेट करता है और इन बिटवीन वाले रीजन को हम एक्टिव रीजन कहते हैं। Different ACs and DCs quantities है जो आपकी आरएमएस वैल्यूज़ जो हम इसमें फाइंड आउट करते हैं। डिफरेंट डीसीज डीसी क्वांटिटीज़ कौन कौन सी हैं, collector voltage, collector to emitter voltage, base to emitter voltages. ये इसके डिफरेंट एनालिसिस हैं जिसको एसी एनालिसिस या डीसी एनालिसिस, कोई डिफरेंट टर्म्स हैं आपकी Transistor की emitter रेजिस्टेंस, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, जो आपकी डीसी रेजिस्टेंस है जो आपने एक्सटर्नल लगाई हुई है जिसको आर सी आर ई कहते हैं। उसके बाद ये इसकी डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन है। फर्स्ट वन is है फिक्स बेस प्राइस, जिसमें आप बेस की वैल्यू को फिक्स रख के आप इसका एक मॉडल को स्टडी करते हैं कि जिसके आप आप फर्स्ट वाले इसमें लूप में देखें जो अपर डाउन है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन में आप किरचॉफ वोल्टेज लगा के आप इस इक्वेशन को डिराइव कर सकते हैं। और इस वाले लूप में आपका जहाँ वी सी लिखा हुआ है, यहाँ से भी आप किरचॉफ वोल्टेज लगा के आप वी सी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं फॉर प्रैक्टिकली एप्लीकेशन। एक ये आपकी इसकी Transistor की एप्लीकेशन है जिसमें collector फीडबैक, collector फीडबैक में आपका collector से आप फीडबैक आप base को दे रहे हैं और उसी तरह आप इस पर भी किरचॉफ वोल्टेज लॉ लगा के आप आई बी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। एक और कॉन्फ़िगरेशन है जिसको हम fix bias with emitter resistance, यानी emitter की हम यहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू कुछ लगा देते हैं, उसके अकॉर्डिंगली हम फिर दोबारा आउटर लूप पे या आउटपुट वाले लूप पे हम किरचॉफ वोल्टेज लॉ लगा के हम आई बी की वैल्यू फाइंड करते हैं। This is most important and common आप abbreviations, applications, derivation use voltage divider bias, जिसको हम emitter बाइस भी कहते हैं। इसमें हम वोल्टेज को डिवाइड कर देते हैं यहाँ पर दो आपके पैरेलल में रेजिस्टेंस लगा के, ताकि जहाँ पर हमें बेस करंट जो हमें लिमिटेड चाहिए तो उसको यहाँ से हम डिवाइड कर देते हैं। इसमें भी सेम आप इस वाले लूप पे आई आर टू वाले लूप पे आप किरचॉफ वोल्टेज लगा के और आउटर लूप पे आपको किरचॉफ वोल्टेज लगा के सिंपली ये इक्वेशन को आप फाइंड आउट कर सकते हैं।